जी नमस्कार अभी हम है महारत कलासेस में और महारत कलासेस का एक जो सिक्षक है इनका नाम बच्चे के हर जुबान पे रहता है और बच्चा सर से बहुत मोटिवेट भी होता है और सर का नाम लेता है चर्चा में था तो हमने सोचा कि सर से क्यों नहीं मुलाकात कर ले और सर का एक इंटर्विव ले ले ताकि बच्चे का हीत में हो तो सर आप अडविंदे स्टेडी सेंटर में आपका स्वागत है धन्यवाद सर आप कौन-कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाते हैं यहां हम मुझे EVS & math ले इस पिसर रखा गया है सीक टुएट का science हम पढ़ाते है यही मेरा सब्जेक्ट है अच्छा मैथ और इवियस पराते हैं तो मैथ और इवियस का बच्चा कई से तयारी करें सबसे पहले तो बता दीजिए आपकी इवियस का तयारी बच्चा कैसे करें EVS में जो होता है सबसे पहली बात होता है समझना रखना नहीं चाहिए EVS को जितना समझदारी सब इउज कीजेगा उतना समझदारी अब को एक जामे फैदा करेगा EVS का कोचन कहीं से किस तर गुमा के पुछता है आप जितना समझदारी से इउज कीज के बनाईएगा यह मतलब जो Eves है उसमें कोन-कोन सा सब्ज़ेक्ट यानि कोन-कोन बुक से पढ़े या आप Notes से तेयारी कराते है हम दोग का अपना Notes त्यारी क्या गया हुआ है Eves का कोचन मेरे Notes के बाहर का एक भी कोचन नहीं आएगा 28-30 नमबर का होता है एक जाम 28 पलस में 28-27 लोग प्रस्नल वह अधिकांस बच्चा कराता है EBS का हम गरांटी ले रहे हैं सर EBS पर आते हैं और सर नोट्स देंगे वह नोट्स यानि नोट्स जो तयार करते हैं वह कैसा नोट्स तयार करते हैं कौन सा बेस पर NCRT के बेस पर मेरा नोट्स तयार क्या गया है NCRT के बेस पर नोट्स तयार होता है उस नोट्स को लेकर आप पढ़िएगा और सर पढ़ाएंगे तो आप EVS में अच्छा नमबर लाएगा तो sir आप बताईए कि EVS का हो गया लेकिन मैथ का त्यारी कैसे करे मैथ में कम नमबर लाता है बचा और मैथ सबसे कम नमबर बचा को आता है जिसका मैथ अच्छा होता है वह सीटेट क्वालिफाई कर लेता है मीप सबसे बड़ी बात है प्रिएक करना है प्रेकटिस नहीं किया गा तो मैथ मेरे नमबर नहीं रागा लेकिन मेरे यह हम मैथ और का ठीचर स्वेसल करो उसको मैथ का डिक्ट रस्वार्ट मूज़ने का शीनल रहा है अप मैथ एक दो आपको पढ़ाएंगे उसको प्रेक्टिस करना होगा आपको तो आपका नमबर मैथ में भी अच्छा आएगा ओर सर्य भी बताये बच्चा को की लग बढग कितना जो बच्चे कितना घंटा पड़िये अरहाइ 3 महिना समय बहुत पर्यापत है सिटेट के लिए मेरे इंशीव जो महारत का है इसके लिए बता रहे हैं कि यहाँ दो महिना एक महिना बहुत रिजल्ट देने का काम करते हैं इसमें क्या कम से कम आप छे घंटा पड़िए छे घंटा पढ़ते समय आप अपने परहाई पही ध्यान रखी अलग वाई कोई भी नहीं सोचिए ना बात कीजिए छे घंटा बहुत अच्छा है आये कलास इरेगुलर इरेगुलिटी बहुत जरूरी है महारत के एक ही निमा इरेगुलर आप रहेगा तो आपका रिजल्ट हंडेट परसेंट आएगा और रिजल्ट आएगा तो आप सिख्छक भी बनिएगा ल तो कैसा लगा वीडियो और आप अंतिम समय में बच्चे का। क्या संदेश देना चाहते हैं। इह जो भी नहीं आ रहे हैं तो कि नोकिफिकेशन बहुत चल्या बच्चा का मन में नहीं आएगा करें। और भविश्य का सिक्षक बनिए अगर आपके मन में दिल में इसका गुंज रहा होगा सीटेट का तो आईए और तैयारी करिए आप सीटेट का एक सिक्षक बनिए तो सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद इतना समय दिये फिर नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे वो भी जो आएगा वह हम सर का बच्चे का इंटर्विव लेंगे और जवाब सवाल भी करेंगे कि किस तरह का महारत क्लासेस में तैयारिया होता है फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद